Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी question physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर तिहत्तर है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे previous year question series practice दिए जा रहे हैं, जिसका प्रैक्टिस करना आप ना भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, प्रथम क्वेश्चन है कि सभी अंतर्राष्ट्रीय athletics प्रतियोगिताएं इसके नियमों के अधीन होनी चाहिए। तो किसके नियमों के अधीन होता है अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक प्रतियोगिताएं? आई ए ए एफ के अधीन। आई ए ए एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? International association of athletic federation. इसकी स्थापना 1912 में हुआ था। यह समिति विश्व स्तर पर athletics की प्रतियोगिताओं पर अपना नियंत्रण रखती है तथा athletics की प्रतियोगिताओं का आयोजन कराती है। दिसंबर 2019 में आई ए ए एफ का नाम परिवर्तित करके वर्ल्ड athletics कर दिया गया है। ठीक है, अब क्या हो गया है आई ए ए एफ का नाम? वर्ल्ड athletics. कब? 2019 में हुआ है चेंज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला विश्व ट्रैक और फील्ड चैंपियनशिप किस वर्ष आयोजित की गई? तो यह उन्नीस सौ तिरासी से आयोजित हुआ है, उन्नीस सौ तिरासी में आयोजित आयोजित की गई। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यानी पहला विश्व ट्रैक और फील्ड चैंपियनशिप वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में आयोजित की गई। यह I A A F world athletic championship एक द्विवार्षिक एथलेटिक इवेंट है, जिसका आयोजन international association of athletic federation द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, amateur athletic federation of India की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना कब हुआ? 1946 में, बंगलौर में। Amateur athletic federation of India यानी ए ए एफ आई ये ट्रैक एवं फील्ड गतिविधियों को नियंत्रित करता है भारत में। और दोस्तों, वर्तमान में इसका नाम परिवर्तित करके athletics federation, federation of India हो गया है, ए एफ आई, यानी ए ए एफ आई का नाम बदल के ए एफ आई कर दिया गया है, athletics federation of India.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कस थ्रो का लैंडिंग सेक्टर कितने डिग्री का होता है? तो कितना होता है? चौंतीस बानवे डिग्री, चौंतीस दशमलव बानवे डिग्री। जैसा कि दोस्तों discus throw and hammer throw and shot put तीनों का लैंडिंग सेक्टर जो होता है चौंतीस बानवे डिग्री होता है। एंड दोस्तों डिस्कस का जो वजन होता है वो पुरुषों के लिए दो केजी और महिलाओं के लिए एक केजी होता है। और जो इसका व्यास होता है, जो गोला होता है, उसका व्यास दो दशमलव पाँच जीरो मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों के डिस्कस का वजन कितना होता है? तो कितना होता है? दो किग्रा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। महिलाओं का कितना होता है? एक किग्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोला फेंकने के सेक्टर का कोण होता है तो कितना होता है दोस्तों? चौंतीस बानवे डिग्री होता है, चौंतीस दशमलव बानवे डिग्री होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जैसा कि shot put, hammer throw, discus throw तीनों का फेंकने का सेक्टर चौंतीस दशमलव बानवे डिग्री होता है। एंड दोस्तों गोला फे, गोले गोला फेंक में गोले का वजन जो होता है पुरुषों के लिए सात दशमलव दो छह के जी एंड महिलाओं के लिए चार के जी का होता है। और दोस्तों हैमर थ्रो का भी वजन सेम होता है, गोला फेंक और हैमर थ्रो दोनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साठ फुट वृत्त का भीतरी व्यास होता है। दोस्तों जो साठ फुट गोला फेंक में जिस गोले में होकर के फेंका जाता है उस गोले का भीतरी व्यास कितना होता है? तो दो दशमलव एक तीन पांच मीटर होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। जैसा कि दोस्तों साठ फुट हैमर थ्रो इन दोनों के गोले का जो वृत्त होता है, वृत्त का भीतरी व्यास दो दशमलव एक तीन पांच होता है, जबकि डिस्कस थ्रो यानी चक्का फेंक में वृत्त का भीतरी व्यास दो दशमलव पांच जीरो होता है। डिस्कस थ्रो में दो दशमलव पांच जीरो होता है और साठ फुट हैमर थ्रो में दो दशमलव एक तीन पांच मीटर होता है। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम स्टॉप बोर्ड कहाँ देख सकते हैं? तो स्टॉप बोर्ड का प्रयोग किसमें होता है दोस्तों? गोला फेंक में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों साठ फुट में स्टॉप बोर्ड देखा जाता है, इसकी जो साठ फुट की लंबाई होती है वन पॉइंट टू वन मीटर से वन पॉइंट टू थ्री मीटर होता है एंड चौड़ाई एक सौ बारह एम एम से तीन सौ एम एम होता है।
नेक्स्ट है, एथलेटिक मीट का फील्ड इवेंट क्या है? 100 मीटर दौड़, लंबी कूद, बाधा दौड़, रिले रेस। तो इसमें कौन सा है फील्ड इवेंट? लंबी कूद। यानी फील्ड इवेंट को दो भागों में डिवाइड किया गया है, throwing and jumping event. Throwing event में shot put, discus throw, hammer throw एवं जेवलिन थ्रो आता है, जबकि जंपिंग इवेंट में लंबी कूद, ऊंची कूद, त्रिकूद व बांस कूद आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए हैमर थ्रो में हैमर का वजन कितना होता है? तो दोस्तों गोला फेंक में गोले का वजन, हैमर थ्रो में हैमर का वजन, दोनों का सेम सेम होता है। कितना होता है? पुरुषों के लिए सात दशमलव दो छः के जी एंड महिलाओं के लिए चार के जी। तो यहाँ महिला, महिलाओं के लिए पूछा है तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, चार के जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे छोटा ट्रैक इवेंट कौन सा है जिसके लिए आधिकारिक तौर पर विश्व कीर्तिमान की स्वीकृति प्रदान की जाती है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी और डी करेक्ट हो जाएगा, पुरुषों के लिए 100 मीटर एंड महिलाओं के लिए 100 मीटर। ये दोनों ही 100 मीटर इवेंट्स जो है पुरुषों महिलाओं का सब दौड़ सबसे छोटे ट्रैक इवेंट हैं जो जिसके लिए विश्व कीर्तिमान को स्वीकृति प्रदान की जाती है। हालांकि इंडोर स्टेडियम स्पर्धाओं में पुरुष और महिला के लिए 50 60 मीटर के ट्रैक भी होते हैं और इसके लिए भी विश्व कीर्तिमान स्थापित दिए जाते हैं, बट यहाँ पे ट्रैक इवेंट के लिए पूछा है तो पुरुषों के लिए 100 मीटर और महिलाओं के लिए 100 मीटर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेस दौड़ों का संबंध है। तो दोस्तों पेस दौड़ों का संबंध किससे है? शक्ति से, लचीलापन से, गति से, दमखम से, किससे है? तो दोस्तों शक्ति का संबंध तो कम समय की दौड़ों के लिए, कम समय की क्रिया के लिए होता है। एंड दोस्तों लचीलापन योगासन वगैरह करने के लिए, और गति भी कम समय की दौड़ों के लिए सबसे ज्यादा गति होती है। यहाँ पे पेस दौड़ों यानी दमखम सहनशीलता की आवश्यकता होगी ज्यादा समय की क्रिया में। तो पेस दौड़ों में कौन कौन से दौड़ आते हैं? 800-1500 मीटर दौड़, जैसा कि इसमें दमखम यानी सहनशीलता की आवश्यकता होती है। तो पेस दौड़ों का संबंध किससे है? दमखम से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
पेस दौड़ों में होता क्या है दोस्तों? पेस दौड़ों में एथलीट अपनी अधिकतम गति को लंबी अवधि तक बनाए रखने की योग्यता या क्षमता का विकास करता है। भिन्न भिन्न व्यक्तियों की यह गति क्षमता उनकी आयु, योग्यता, शक्ति, सहन क्षमता पर आधारित होती है। यानी कि दोस्तों जैसे कि किशोरावस्था में खिलाड़ी अपनी अधिकतम गति 10 से 15 मील तक बनाए रख सकता है। इसके विपरीत एक प्रशिक्षित एथलीट लगभग 35 मील से ऊपर यह गति बनाए रख सकता है। पेस दौड़े मुख्य रूप से खिलाड़ियों की किस पे किसको बढ़ाती है? सहन शक्ति यानी दमखम यानी इंडोरेंस को बढ़ाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्श धावन पथ माना जाता है। तो आदर्श धावन पथ यानी स्टैंडर्ड ट्रैक किसको माना जाता है दोस्तों? 400 मीटर दौड़ को, 400 मीटर के ट्रैक को, यानी धावकों के लिए 400 मीटर पथ को आदर्श धावन पथ माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैंग तकनीक किससे संबंधित है? जैसा कि दोस्तों मैं दो दिन पहले ही वीडियो अपलोड की हूँ सभी जंपिंग एंड थ्रोइंग इवेंट्स के प्रमुख तकनीकों के बारे में। उस वीडियो के यदि आप देखे होंगे तो जंपिंग एंड थ्रोइंग जितने भी इवेंट्स हैं वो किसी का भी तकनीक पूछा जाएगा तो आप तुरंत आंसर दे लेंगे। तो यहाँ पे क्या पूछा है, हैंग तकनीक किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? लंबी कूद में, लंबी कूद से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों लंबी कूद में तीन टेक्निक होती हैं, हैंग तकनीक, hitch kick technique, sail technique. Next question है, प्रथम विश्व कप athletics चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई थी? तो कहाँ आयोजित की गई थी? हेलसिंकी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसा कि दोस्तों हेलसिंकी में आयोजित किया गया था और 2019 में आईएएएफ वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप का आयोजन दोहा कतर में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित करना है इसको। एक तरफ है ऊंची कूद, लंबी कूद, फर्राटा दौड़, भाला फेंक, और एक तरफ है hang style, straddle roll, rear cross step, shoulder shrug. जैसा कि दोस्तों इसमें से सभी पॉइंट को मैं पढ़ा चुकी हूँ, वीडियो सभी पर अपलोड हो चुका है। यदि आप सभी वीडियोज को देखे होंगे तो इसका आंसर आसानी से इसको मिलान कर लेंगे। जैसा कि दोस्तों ऊंची कूद, ऊंची कूद का कौन सा स्टाइल है इसमें? हैंग स्टाइल, स्ट्रेडल रोल, कौन सा है? तो स्ट्रेडल रोल। जैसा कि मैं उस वीडियो में बताई हूँ जंपिंग थ्रोइंग इवेंट के टेक्निक में कि ऊंची कूद के कुल चार टेक्निक होते हैं।
सीजर शैली, western roll, straddle roll, Fosbury flop. तो इसमें से क्या दिया है? स्ट्रेडल रोल। तो ऊंची कूद का संबंध किससे है? स्ट्रेडल रोल। ए का टू हो जाएगा, ए का टू हो जाएगा। एंड लंबी कूद का संबंध किससे है दोस्तों? हैंग स्टाइल से, बी का वन हो जाएगा। एंड फर्राटा दौड़ का संबंध किससे है? शोल्डर श्रंग से, ये दौड़ समाप्त करने की विधि है। एंड डी भाला फेंक का किससे रिलेशन हो जाएगा? भाला फेंक का संबंध किससे है? रियर क्रॉस स्टेप से। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ऊंची कूद स्ट्रेडल रोल, लंबी कूद हैंग स्टाइल, फर्राटा दौड़ शोल्डर श्रम एंड भाला फेंक रियर क्रॉस स्टेप। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। athletics से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे वे सभी क्वेश्चंस आज समाप्त होते हैं। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में सभी खेलों से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं एक एक खेल करके बताया जाएगा, सभी खेलों पर टॉपिक वाइज वीडियोज MCQs का बनाया जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।